Hello student, welcome in this video. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके लिए टॉप थ्री स्कॉलरशिप्स जो जिनके फॉर्म की डेट अभी चल रही है और इनमें आपको एक लाख तक की भी स्कॉलरशिप मिलने वाली है। तो जितने भी अभी नए स्टूडेंट जिन्होंने बीए, बीएससी या बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन अभी लिया है उनके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी जो पुराने स्टूडेंट भी इस स्कॉलरशिप को ले रहे थे उनके रेनवाल की भी डेट यहाँ पे बताने वाले हैं। तो आप जितने भी स्टूडेंट यहाँ पे हैं बीए, बीएससी, बीकॉम तीनों स्टूडेंट के लिए आपको थ्री टाइप की स्कॉलरशिप बताने वाले हैं। इसमें जो पहली स्कॉलरशिप है ये ओनली बीएससी स्टूडेंट के लिए है। बाकी जो सेकंड और थर्ड स्कॉलरशिप है ये बीए, बीएससी, बीकॉम दोनों टाइप के स्टूडेंट के लिए। और लास्ट में एक स्कॉलरशिप मैं आपको बताऊंगा जो हर स्कॉलरशिप हर स्कॉलर के लिए आ, हर स्कॉलर को वो मिलने वाली है। तो आप वीडियो को एंड तक वॉच करें, आपको कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पे मिलने वाली है। बाकी आप telegram पे हमारा channel unique study idea join कर सकते हैं, वहाँ पे आपको इनकी कंप्लीट डिटेल और पीडीएफ्स प्रोवाइड कराए जाएंगे। ओके, तो डियर स्टूडेंट, जो इसमें पहली जो स्कॉलरशिप है वो आपकी inspire Scholrship जो कि department of science and technology के थ्रू दी जाती है। ये स्कॉलरशिप किन स्टूडेंट को दी जाती है वो भी यहाँ पे बताएंगे और कितनी अमाउंट आपको दी जाएगी और कैसे कैसे अमाउंट आपको मिलने वाली है। तो कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पे आपको मिलने वाली है। तो जो inspire स्कॉलरशिप्स है ये आपको जितने भी स्टूडेंट क्लास ट्वेल्थ में जिनका टॉप वन परसेंट अपने बोर्ड में रहा हो, वो चाहे आपका उत्तराखंड बोर्ड हो या सीबीएसई बोर्ड हो या अदर कोई स्टेट का बोर्ड हो, उनको ये स्कॉलरशिप यहाँ पे मिलने वाली है। तो जिसके एलिजिबिलिटी की बात करें तो सबसे पहले आपकी जो एलिजिबिलिटी होगी वो आपके अपने बोर्ड में टॉप वन परसेंट होना चाहिए। आपको अपने जब आपने आपको स्कूल से एक सर्टिफिकेट भी वहाँ पे मिला होगा, आ, ओके, तो वो उसके थ्रू आपको मिलेगी। और इसके बाद आप बीएससी या जो एमएससी बीएससी इंटीग्रेटेड कोर्स, इसमें आपका एडमिशन होना चाहिए। तो ये इसकी पहली शर्त है। दूसरी शर्त जो इसमें है, आपका जो कोर्स होगा वो रेगुलर होना चाहिए और आपको अमाउंट यहाँ पे कितनी मिलने वाली है तो वो अमाउंट आपको पाँच हज़ार रुपये पर मंथ मिलेगी, जो कि एक ही बार आती है स्कॉलरशिप साठ हज़ार रुपये। बाकी जो इसमें बीस हज़ार रुपये वो मेंटोरशिप के आपको दिए जाते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट को मेंटोरशिप के बारे में पता नहीं होता है, तो हम आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपना जो लिंक है वहाँ पे देने वाले हैं, वहाँ वहाँ पे आप हमसे बात कर सकते हो डायरेक्टली। तो अगर आप इस स्कॉलरशिप के बारे में, मेंटोरशिप के बारे में वहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स बताई जाएगी। बाकी अभी जो साठ हज़ार वाली है इस पर मेन फोकस करते हैं। ओके, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो है इसके जो फॉर्म फिलअप थे वो दस सितंबर से लेकर नौ नवंबर इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। ओके, तो नौ नवंबर तक इसके फॉर्म यहाँ पे फिलअप होंगे। आपको ये ये डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करने होंगे। सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन inspire Scholrship की वेबसाइट पे करना होगा। उसके बाद आपको स्कॉलरशिप पे अपना फॉर्म फिलअप करना होगा उसी वेबसाइट पे। तो ये यहाँ पे आपके जो सर्टिफिकेट है, ये सर्टिफिकेट आपको चाहिए और सबमिशन की लास्ट डेट नाइन्थ नवंबर यहाँ पे है। और आपका बीएससी में <clears throat> क्या क्या सब्जेक्ट्स होने चाहिए, तो आपको इनमें से रिलेटेड सब्जेक्ट कोई से भी होने चाहिए, physics, chemistry, math, bio, statistics, geology, ये सारे सब्जेक्ट में से आपके मिनिमम कोई सा भी एक सब्जेक्ट होना चाहिए या कोई से भी दो तीन सब्जेक्ट हो सकते हैं। और यहाँ पे आपको अपने बोर्ड की कट ऑफ भी यहाँ पे दे रखी है, तो मैं फोकस उत्तराखंड और सीबीएसई बोर्ड पे करने वाला हूँ। तो जो उत्तराखंड में जिनकी भी चौरासी दशमलव चार प्रतिशत से ज़्यादा आई हुई है, ठीक है, उनको ये फॉर्म भरना चाहिए यहाँ पे। उसके बाद एक फ़ाइनल लिस्ट निकलती है और फाइनल हो जाता है स्टूडेंट का किन किन को वो मिलेगी। सीबीएसई बोर्ड की बात करूँ तो 95 परसेंट, ninety five point four percent इनकी कट ऑफ यहाँ पे गई हुई है। तो इस स्कॉलरशिप के फॉर्म आप इस वेबसाइट से यहाँ पे देख सकते हो, इससे भर सकते हो, ठीक है। और <clears throat> इसके बाद क्या-क्या इसमें होता है वो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, अभी आपको कंप्लीट अपना फॉर्म फिलअप करना होगा इस वेबसाइट में, ठीक है। इसके बाद अगर आपको ज़्यादा जानकारी इस स्कॉलरशिप चाहिए, चाहिए तो आप हमें telegram के थ्रू हमें मैसेज कर सकते हो। और बाकी जो पुराने स्टूडेंट हैं जिन्होंने मेंटोरशिप अभी तक नहीं ली है वो भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे सेकंड स्कॉलरशिप जो कि S J B N silver jubilee merit scholarship scheme है, जिसके भी अभी फॉर्म आज से स्टार्ट हुए हैं पाँच नवंबर से और तीस नवंबर इसकी लास्ट डेट है। तो पहले बात करेंगे आपको इसमें कितना अमाउंट मिलेगा, तो आपको दो हज़ार रुपये पर मंथ यानी कि चौबीस हज़ार रुपये आपको एक साथ मिलते हैं। और इसका जो सिलेक्शन क्राइटेरिया होता है वो आपके ट्वेल्थ के परसेंटेज के बेसिस पे मिलती है। और ये स्कॉलरशिप आपके जितने भी बैचलर डिग्री वाले होते हैं, वो चाहे आपका बीएससी हो, बीकॉम हो या बीए हो, सब टाइप के स्टूडेंट को ये मिलने वाली है, ठीक है। तो इसमें जो कितनी सीटें होती हैं, तो इसमें मैं उत्तराखंड की बात करूं, वैसे ये चार डिस्ट्रिक्ट में आप तीन डिस्ट्रिक्ट में मिलती है। तो उत्तराखंड में ये ओनली दो स्टूडेंट, दो डिस्ट्रिक्ट से जिन्होंने ट्वेल्थ किया है उन स्टूडेंट को ही मिलेगी, जिसमें आपका डिस्ट्रिक्ट उत्तरकाशी और चमोली आता है। इसमें आपका स्टेट की छः सीटें हैं, जो छः स्टूडेंट को ये स्कॉलरशिप मिलेगी, बाकी चार सीबीएसई वाले स्टूडेंटों को मिलेगी। तो टोटल दस स्टूडेंट को ये स्कॉलरशिप मिलेगी, ठीक है। मिनिमम आपके साठ परसेंट होना चाहिए। और इसका जो फॉर्म है वो आपको एस जे बी एन, आप अगर सर्च करोगे हिमकॉन डॉट ओ आर जी या scholarship dot Himcon dot O R G, वहाँ पे आपको इसका फॉर्म मिल जाएगा। बाकी अगर आपको और डिटेल्स इसके बारे में चाहिए तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। तो तीस नवंबर तक आपका फॉर्म फिलअप होना चाहिए, या फिर आप इनको वहाँ से फॉर्म को डाउनलोड करके कम्प्लीटली फिलअप करके इनको आप पोस्ट ऑफिस के थ्रू भी यहाँ पे सबमिट कर सकते हो। तो इसका इसको सिलेक्शन क्राइटेरिया होता है वो ट्वेल्थ के परसेंटेज बेस्ड पे होता है और आपको चौबीस हज़ार स्कॉलरशिप पर ईयर यहाँ पे आपको मिलने वाली है।
अब अगर बात तीसरी स्कॉलरशिप की करें तो ये है सेंट्रल सेक्टर की स्कीम। ये ये इस स्टूडेंट में, इस स्कॉलरशिप में काफ़ी सारे स्टूडेंट एलिजिबल होने वाले हैं। तो ये स्कॉलरशिप आपको किन किन स्टूडेंट को मिलेगी, तो जो भी बी ए, बी एस सी या बी कॉम के फर्स्ट सेमेस्टर के जो स्टूडेंट हैं, ठीक है, जिन्होंने दो हज़ार अभी तेईस चौबीस में एडमिशन लिया है, वो इसका फॉर्म यहाँ पे भर सकते हो। तो ये स्कॉलरशिप जितने भी आपका स्टेट बोर्ड के या सी बी एस ई वालों का भी इसमें जो टॉप ट्वेंटी परसेंट होता है उन स्टूडेंट को मिलती है, और उत्तराखंड बोर्ड के भी टॉप ट्वेंटी परसेंट जो स्टूडेंट होंगे उनको ये स्कॉलरशिप मिलेगी। तो जिनके भी इंटरमीडिएट अगर आपके आर्ट साइड से अगर आप बीए कर रहे हो और आपके सड़सठ परसेंट, सिक्सटी सेवन परसेंट से ज़्यादा है, या साइंस में आपके seventy one point eight zero percent से ज़्यादा है, या कॉमर्स में आपके seventy point four zero percent से ज़्यादा हैं, तो वो सारे एलिजिबल होंगे इस स्कॉलरशिप के लिए। इसके बाद जब आप फॉर्म भरोगे तो उसमें जो टॉप के छः छः या सात सौ सीटें होती है इसमें, उन स्टूडेंट को ये स्कॉलरशिप मिलेगी। तो आपको अभी अपना फॉर्म फिलअप करना है जिनके भी इस परसेंटेज से ज़्यादा हैं। और वो स्कॉलरशिप किन किन को मिलेगी, जो भी general S C, S T, O B C या ई बी सी वाले हैं, ई डब्ल्यू एस वाले हैं, उन सबको मिलेगी। और आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन में ये आपको फॉर्म इसका भरना होगा, जिसका आपका scholarships dot G O V dot in आपका इसका फॉर्म है, जिसकी लास्ट डेट थर्टी वन दिसंबर होने वाली है। और जो पुराने स्टूडेंट जिन्होंने पहले ये फॉर्म भरा था वो भी इसका रेनुअल थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक करवा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि जो आपकी सेंट्रल स्कीम, जब आप N S national scholarship portal पे जाओगे वहाँ पे आपको सेंट्रल स्कीम दिखेगी, उस पे आप जब जाओगे तो टॉप ट्वेंटी परसेंट स्कॉलरशिप को मिलेगी। तीन सौ आठ बॉयज़ और तीन सौ आठ गर्ल्स को स्कॉलरशिप मिलती है और पर ईयर बारह हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप प्रदान की जाती है, ठीक है। और अगर आप इसके बाद एमएससी करते हो तो आपको वहाँ पे बीस हज़ार रुपये प्रति वर्ष मिलने वाली है। तो इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। आपका स्थायी निवास होना चाहिए, फ़ोटो और कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए, फीस रिसिप्ट और कॉलेज का बोनाफाइड, बैंक की पासबुक, हाई स्कूल का सर्टिफिकेट, ओके, आधार कार्ड, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे होनी चाहिए। बाकी जो ओल्ड स्टूडेंट जिन्होंने पहला ये फॉर्म भरा था वो इसका रेनुअल यहाँ पे करवा सकते हैं। बाकी अगर आपको और जानकारी इससे रिलेटेड चाहिए तो आप हमें telegram पे मैसेज कर सकते हो। बाकी अगर आपके कोई भाई बहन छोटे हैं जो इस स्कॉलरशिप तक जिनको ये मिलने के चांसेस हैं तो आप उन तक वीडियो को शेयर कर सकते हो। बाकी जो लास्ट मैं स्कॉलरशिप बताऊंगा वो आपकी कैटेगरी स्कॉलरशिप होती है जो कि S C, S T, O B C वालों को मिलती है। उसका भी फॉर्म, उसकी भी लास्ट डेट तीस दिसंबर होने वाली है और वो बढ़ भी जाती है बाद में, तो उसका फॉर्म भी आप भर सकते हो। उसमें आप दो तीन हज़ार तक की स्कॉलरशिप पर ईयर ले सकते हो, ठीक है। तो I hope आप सभी को आज की वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching this video. Bye, tata, मिलता है नेक्स्ट अपडेट में।